नमस्कार, आपका स्वागत है sangita kitchen vlog में। आज मैं बनाने वाली हूँ साबुत मूंग जो हरी वाली होती है उसी का हलवा बनाने वाले हैं। बहुत ही टेस्टी होता है और बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है। इस सर्दी में बहुत ज़रूर से बनाएं एक बार। देखने में भले ही कैसा लगे पर इम्यूनिटी बूस्टर होता है। आपके पास कितनी बीमारियां हो आपको वो सारी ठीक होने वाली है। इम्यूनिटी सही सलामत रहेगा, बिल्कुल ठीक ठाक रहेंगे, हेल्दी रहेंगे तो बीमारियां भी नहीं होंगी। तो इस सर्दी में ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और अपने घर में परिवार को सभी को हेल्दी रखिएगा। जोड़ों का दर्द हो या कमर दर्द हो सभी ठीक होने वाले हैं। सर्दी जुकाम भी होंगे तो वो भी ठीक हो जाएंगे। इतना हेल्दी होता है ये हलवा। तो एक बार आ, मेरे कहने से ज़रूर से ट्राई करें। तो इसे बनाने के लिए ले लिया है 1 कप मूंग का दाल। वेट से ये 170 ग्राम है। आ, तो इसे अच्छी तरह से धो लेंगे और पहले चुन लेंगे, अच्छी तरह से चुन कर साफ कर लेंगे। यदि कोई भी दाना खराब वगैरह है तो उसे चुनकर हटा दीजिए। उसके बाद इसे अच्छी तरह से धो लीजिए, एक छन्नी में रख करके छान दीजिए ताकि उसका एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। आपके पास यदि समय है तो धूप में भी सुखा सकते हैं और फटाफट से बनाना हो तो धोकर सीधे कढ़ाई में डाल सकते हैं और कढ़ाई में ही सूख जाते हैं। उसे चलाते रहेंगे, इसका पानी तो सूख ही जाएगा। और इसे इतना भूनना है कि ये भूनते भूनते थोड़ा सा क्रिस्प हो जाए। इसलिए ज़रूरी है कि हल्का सा कलर भी चेंज हो जाएगा इसका, तो इसलिए ज़रूरी है क्योंकि इसे पीसना है तो जब कच्चे पीसेंगे तो ये पिसाएगा नहीं और ये अच्छा सा क्रिस्प हो जाता है। तो आप इसे पीसेंगे तो अच्छे से ये पिस जाते हैं। तो देखिए अब लो फ्लेम पे ही भूनेंगे क्योंकि ये जले नहीं, अंदर से क्रिस्प हो जाए। और तो देखिए थोड़ा सा कलर भी चेंज होने लग गया है, हल्का सा कलर इसका चेंज होता है, बहुत ज़्यादा नहीं होता है। तो हम गैस बंद करके इसे ठंडा होने के लिए प्लेट में रख दिया है। तो ठंडे हो चुके हैं तो एक जार में डाल लेंगे और इसे पीस लिया है। तो देखिए पीस चुका है, हल्का सा दानेदार रहेगा, बहुत बारीक भी नहीं हुआ है पर हल्का सा दानेदार है, पर अच्छी तरह से पीस चुके हैं, बहुत ही जल्दी पिस गए। तो देखिए पास से दिखा रहे हैं आपको, बहुत बढ़िया से पिस चुका है। अब ले लेंगे गोंद। गोंद 35 से 40 ग्राम मैंने गोंद लिया है। गोंद के बारे में तो आप जानते ही हैं कितना हेल्दी होता है। ये बबूल का गोंद है, बबूल का गोंद सबसे बेस्ट होता है। तो इसे पीस लिया है। पीस देखिए बिना फ्राई किए हुए पीसा है। इसे क्यों पीसा है आगे पता लग जाएगा आपको। इसे हमेशा ही फ्राई करके लेते हैं कोई भी चीज़ में, लेकिन आज मैंने पीस करके ले लिया है। और ले लिया है कुछ ड्राई फ्रूट्स। तो लिया है बादाम, मगज का बीज लिया है और काजू ले लिया है। तो एक एक मुट्ठी भर भर करके ले लिया, इसे भी पीस लिया है, उसे दानेदार पीसा है, बिल्कुल फाइन नहीं पीसा है। अब तीन कप पानी ले लिया है और एक कप खांड भर के ले लिया है। इसकी जगह पे आप मिश्री भी ले सकते हैं, चीनी भी ले सकते हैं, या तो फिर आप चाहें तो गुड़ भी ले सकते हैं। तो इसे डाल करके इसे बस इसे कोई चाशनी नहीं बनानी है इसकी, ना तो कोई तार बनाना है, बस अच्छी तरह से इसे घुल जाए इतना पकाना है। तो जो खांड लिया है बहुत ही अच्छा होता है, हेल्दी होता है। तो देखिए अब ये घुल चुके हैं, बहुत जल्दी घुल जाते हैं, बारीक होते हैं ना, इसलिए घुलने में इसे टाइम नहीं लगता है। तो गैस बंद करके उतार लिया है और एक ले लिया है कढ़ाई, इसमें पौना कप डाल दिया है देसी घी। आप चाहे तो कम भी डाल सकते हैं, उसमें भी बन जाएगा, पर पौना कप डालते हैं तो अच्छा बन जाता है, बहुत बढ़िया बनता है। अब जो गर्म हो जाए, घी मेल्ट हो गया है तो उसमें डाल देंगे जो हमारी मूंग दाल पिसी हुई थी उसे। और फ्लेम को मैंने मीडियम फ्लेम पे ही रखा है ताकि जले नहीं, और इसे भूनते रहेंगे। पहले से भुना हुआ था मूंग, लेकिन फिर से भून लेंगे। इसका कलर थोड़ा सा हरा जैसा लग रहा होगा क्योंकि हरी मूंग थी, उसके छिलके हरे होते हैं ना, तो इस वजह से थोड़ा सा कलर इसका डार्क लग रहा है। यदि दाल से बनाते तो उसका कलर कुछ अलग होता, बिल्कुल मतलब बड़ अलग होता उसका दाल का जो बिल्कुल पीला पीला सा कलर आता है उसका देखने में, और ये थोड़ा सा डार्क कलर आता है। अब देखिए भून गए हैं तो अच्छा सा कलर आ गया है इसमें, ब्राउन हल्का ब्राउनिश दिखने लग गया है। तो अब इसी समय डाल देंगे गोंद का पाउडर जो मैंने पीस करके रखा हुआ था, और इसे मिक्स कर देंगे। फ्लेम को मैंने लो कर दिया है। अब अच्छी तरह से भून गए हैं तो अब इसे अच्छी तरह से चला लेंगे। तो हमें जो हम गोंद अलग से फ्राई करके डालते थे ना, वो काम हमारा इसी के साथ हो गया। इसे अलग से फ्राई करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, इसी में अच्छी तरह से भून गए हैं। आप देख रहे होंगे थोड़ा सा हल्का दाने दाने सफ़ेद से दिख रहे होंगे। अब जब वो भून जाए अच्छी तरह से गोंद तो हम डाल देंगे ड्राई फ्रूट्स जो पीसे हुए थे। पीस करके मैंने इसलिए डाला है क्योंकि बच्चे वगैरह नहीं खाते हैं, कई बार निकाल देते हैं, आप पीस करके डालेंगे तो बच्चे भी खा लेंगे। और थोड़ा सा दानेदार रखा है ताकि मुंह में हल्का सा क्रंच आता है ना, तो बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। तो देखिए चलाते हुए ड्राई फ्रूट्स भी हमारा अच्छी तरह से भुनने लग गया है। बस इतना भूनेंगे ड्राई फ्रूट्स को कि उसका कच्चापन निकल जाए, क्योंकि मैंने कच्चा ही उसे भी डाला था, अलग से ड्राई फ्रूट्स को भी फ्राई नहीं किया था। अब डाल देंगे 1 Cup के करीब desiccated coconut. आप चाहें तो खोपरा या गरी जो बोलते हैं नारियल, उसे भी ग्रेट करके डाल सकते हैं, या desiccated coconut, दोनों से ही बहुत ही अच्छे से बन जाते हैं। तो जब अच्छी तरह से भून जाए तो हम इसमें जो घोल बना करके रखा था ना मीठा पानी का, वो छान कर छन्नी से डालेंगे ताकि उसमें कुछ भी हो तो वो छन जाए छन्नी से। तो जब घोल डाले उससे पहले फ्लेम को लो कर दें ताकि छींटे कम करें पड़े, क्योंकि यदि हाई होते हैं ना तो छींटे पड़ सकते हैं। अब अच्छी तरह से मिक्स कर दिया, इसमें डाल देंगे 1 चम्मच भर कर सौंठ पाउडर। ये हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है, सर्दियों में तो बहुत ही अच्छे होते हैं, जिनको खांसी वगैरह होती है या दर्द वगैरह होता है, ये सब उनसे ठीक हो जाते हैं। बहुत ही healthy halva बना रहे हैं। इसे सर्दियों में सभी को खिलाएं, घर में बच्चे हों या बड़े हों, सभी को खिलाएं, सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। अब इसमें इलायची पाउडर 1 चम्मच के करीब डाल दिया है, तुरंत कूट करके डाला है। यदि तुरंत कूट करके डालते हैं तो इसका फ्लेवर ज़्यादा अच्छा आता है। जो आप इलायची पाउडर डालते हैं ना, उससे ज़्यादा अच्छा फ्लेवर इसका आता है, भले ही थोड़ा सा दानेदार हो। तो अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लिया है। अब इसके ऊपर एक ढक्कन लगा देंगे और 4-5 मिनट इसे ढक करके लो फ्लेम पर अच्छी तरह से पकने देंगे ताकि इसका घी वगैरह सेपरेट हो जाए। और बीच-बीच में इसे खोलकर चला लेंगे। तो देखिए पकने के बाद कैसे घी ऊपर से दिख रहे हैं, आप देख रहे होंगे। और अच्छी तरह से नीचे से एक बार फिर से चला लेंगे, थोड़ा सा गाढ़ा भी लग रहा है। और जो हमारा दाल जो था ना, अच्छी तरह से फूल चुका है, दोबारा ढक दिया था। अब दोबारा खोलने के बाद देखिए थोड़ा सा थिक होने लग गया है। और जैसे जैसे इसे चलाते जाएंगे ना, वैसे वैसे थोड़ा गाढ़ा होता जाएगा। तो इसमें अच्छी तरह से इसे भून भून कर, चला चला कर भून लेंगे। तो देखिए अब ठीक होने लगा है, कढ़ाई बिल्कुल छोड़ रहा है, कहीं से भी ये चिपक नहीं रहे हैं। नॉन स्टिक में वैसे भी नहीं चिपकते हैं। और इसके जब पकते हैं तो इसके घी सेपरेट होने लगते हैं, साइडों से निकलने लगते हैं घी। तो देखिए कितना कलर इसका अलग सा लग रहा है, थोड़ा सा डार्क सा, वो वो छिलके की वजह से थोड़ा सा लगता है। इसमें मैंने कोई कलर वगैरह नहीं डाला है। यदि कलर चेंज करना हो तो फूड कलर भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए अब इसका थोड़ा सा अच्छा थिक होने लग गया है। आप चाहें तो अपने पसंद से गाढ़ा या पतला रख सकते हैं। मैंने गैस बंद करके नीचे उतार लिया है और इसे कर देते हैं सर्व। तो ये थोड़ा ठंडा होगा ना तो अपने आप ही ठीक हो जाएंगे। तो मैंने चम्मच से ही देखिए इस तरह से कर दिया है, तो देखने में थोड़ा सा अच्छा लग रहा है। अब जैसे मैंने इसे सर्व किया है ना, थोड़ा हिस्सा में ही देखिएगा कि इस ऊपर से घी वगैरह दिखने लग जाएगा साइडों से भी।
तो क्योंकि गरम गरम होते हैं ना तो थोड़ी ही देर में अच्छा दिखने लगता है। तो वीडियो मेरी ज़रा सा भी अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और मेरे चैनल पे यदि पहली बार आए हैं तो बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती।